क्या आप अलमारी में जैकेट के ज्यादा जगा घेरने से परिशान हैं इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी जैकेट फोल्ड करने के अलग लग तरीके ज्यादा तर हम जैकेट की इसी तरीके से तैय लगाते हैं ये समझ के कि ये शायद कम जगा घेरे लेकिन इससे भी अलमारी के ख़णने भर जाते हैं आज इस वीडियो में मैं आपके साथ जैकेट फोल्ड करने के अलग लग तरीके शेयर करूंगी जैकेट की जिप बंद करेंगे और जैकेट को उल्टा करेंगे यानि जैकेट की फ्रंट साइट को नीचे की तरफ करेंगे इसके बाद जैकेट की बाहें यानि स्लीव्स को इस त्रीक्के से फोल्ड करेंगे और फिर नीजे की हिस्से को वान थर्ड यानि एक तिहाई हिस्से को उल्टा फोल्ड करेंगे और उपर वाले हिस्से को फोल्ड करके इसके अंदर डाल देंगे इस तरीके से जैकिट फोल्ड करने से जैकिट बहुत ही कम जगा घेरती है अगली जैकिट अब मैं आपको अगली स्लीवलेस जैकिट को फोल्ड करके दिखाती हूँ पहरे जीप बंद करेंगे और फिर उल्टा रखेंगे पहले की तरह नीचे से वन थार्ड हिस्से को फोल्ड करेंगे और फिर उपर के हिस्से को इसके अंदर मोड़ कर डाल देंगे तो स्लीवलेस जैकिट कुछ इस तरह से फोल्ड होकर दिखती है अब एक लॉंग जैकिट को फोल्ड करेंगे और देखते हैं कि ये जैकिट कित्मी जगा खेती है पर सीजर सेम वही रहेगा जिप बंद करेंगे और उसको जैकिट को उल्टा करेंगे और स्लीवस को इस तरह से फोल्ड करेंगे और जैकिट के नीचे के हिस्से को फोल्ड करेंगे और उपर के हिस्से को मोड़का इसके अंदर टाल देंगे तो देखिए एक लॉंग जैकिट भी कित्नी कम जगा गेरती है और अब मैं आपको ज्यादा क्विल्टिट जैकेट को फोल्ड करके दिखाती हूं कि यह देखने में कैसी लगती है और कितनी जगा घेरती है सबसे पहले जिप बटन करेंगे और अगर जैकेट में बटन लगे हैं तो बटन भी बंद कर देंगे और फिर उसी तरीके से फोल्ड करेंगे अलमारी में जैकेट से ही सबसे ज़्यादा जगा घेरती है अगर हम इनको अच्छे से सेट करके रखेंगे अच्छे से जगा गेरती है, इस तरीके से मैंने आपको चार अलग लग तरीके की जैकेट को फोल्ड करके दिखाया है इस तरीके से जैकेट रखने से एक तो जगा कम गेरती है और देखने में भी अच्छी लगती है तो आईए हम जैकिट को फोल्ड करने का दूसरा त्रीका भी देख लें सबसे पहले जैकिट की जिप बंद करेंगे और बटन बंद करेंगे और फिर जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं सेम उसी त्रीके से आप जैकिट को फोल्ड करें और इस त्रिक्के से स्लीव को सेट करें और फिर नीचे से रोल करना स्टार्ट करें इस त्रिक्के से फोल्ड करने से जैकेट बहुत ही कम जगा घेरती है और फिर कोई भी डोरी लेकर या फिर कोई बड़ा रबर्ड बेंड लेकर हम जैकेट को इस तरीके से बान सकते हैं इस तरीके से फोल्ड की हुई जैकेट को हम हैंड बैग में डाल कर बहुत यसानी से ले जा सकते हैं और अभी मैं एक और बड़ी जैकेट को भी फोल्ड करके आपको दिखाती हूँ सेम इसी त्रिक्के से जीप को बंद करेंगे और फिर जीप तक ले जाकर इस त्रिक्के से हम फोल्ड करेंगे और स्लीव्स को इस तरीके से रखेंगे और दूसरी साइट से भी हम जिप तक लेकर इस तरह से फोल्ड करेंगे और स्लीव्स को इस तरीके से रखेंगे और फिर नीचे से रोल करना स्टार्ट करेंगे इस तरीके से फोल्ड करने से भी हम अपनी अलमारी में जितनी मजी चाहें जैकेट्स रख सकते हैं और अगर हम ट्रैबलिंग में भी काफी सारी जैकेट्स ले जा सकते हैं और फिर कोई भी डोरी लेकर हम इस तरीके से बान देंगे तो ये था जैकेट को फोल्ड करने का दूसरा तरीक का इस तरीक के से फोल्ड की ही जैकेट्स भी बहुत ही कम जगा घेरती हैं और इस तरीक के से फोल्ड की ही जैकेट्स को ट्रैबलिंग मिल जाना बहुत ही असान है ट्रैबलिंग के लिए ये सबसे बेस्ट है जैकिट फोल्ड करने के ये दोनों तरीक्ते आपको कैसे लगे कमेंट बोक्स में शेर करना विलकुल न भूले और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना तो विलकुल भी न भूले तो देखा आपने जैकिट फोल्ड करने के दो तरीके पहला इंसाइट फोल्ड करने वाला देखने में सुंदर और निकालने में असान दूसरा रोल करके ट्रेवल बैग में ले जाने के लिए असानी आपको इन दोनों तरिकों में से कौन सा पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़ूर लिखें